26 माई को मध्य प्रदेश की दमुस्तित पारस पैलिस में निशुल के विद्या सुधा चिकित्सा एवं स्वास्थ शिविर कायूजन हुआ जिसमें विभिन विवागों के विशिशक के डॉक्टरों द्वारा चिकित्सा एवं परामर्शिला भार्थियों को दिया गया समाधिस्त आचारे श्री विद्या सागर जी महराज एवं निर्यापक मुनिश्री सुधा सागर जी महराज के मंगल आशिरवात एवं जैन डॉक्टर एसोसियेशन द्वारा विद्या सुधा निशुल के चिकित्सा एवं परामर्श स्वास्थ शिविर कायूजन किया गया ये शिविर 26 मही को मध्य प्रदेश के दमो इस्तित पारस पैलेस में लगाया गया जिसमें एलोपैथिक, आयूरवेदिक, हुमियोपैथिक, दन्त चिकिस्सा एवं फिजियो थेरपी से जोड़े मरीजों को परामश दिया गया गत्रित होकर परमपुजी का आसीरवात प्राप्त किया आज उसी के कारिक्रम में एक बिरहत सिविर का यहां आयोजन किया गया लगबग 500 से 1000 के बीच यहां उपस्थित जन्समुदाय ने इस सिविर का लाब लिया जिसमें सभी विसेशग सरजरी, मेडिशन, हड़ी रोग चर्म रोग, होमोपेथिक, आर्वेदिक और सभी विधाओं में पारंगत चिकिस्तक जो हमारी जन्समाज के हैं उन्होंने यहां कर अपनी सिवाएं दी शिविर में मरीजों को परामर्श देने आए डॉक्टर उन्हें अपने भाव व्यक्त किये यहां पर Gen Doctor Association के माध्यम से एक सिविर का और्गनाईजेशन किया गया है जिसमें सभी पैथी के डॉक्टर्स हैं और सभी अलग अलग फील्ड के भी स्पेसिलिस्ट डॉक्टर हैं सभी प्रकार की बिविन तरीके के स्पेसिलिस्ट हैं सभी प्रकार के डॉक्टर्स हैं यहां पर यह आम जन्मान इसके लिए और्गनाईज किया गया है जिसको कोई भी असुबिधा ना हो सके कई बार ऐसा होता है कि दूसरी कोई बीमारी होती है और हमें यह भी नहीं मालूम रहता है कि हमें किस प्रकार के डॉक्टर के पास जाना है दमो में आईजित विध्या सुधा चिकित सायवों स्वास्थ शिविर में बड़ी संख्या में मरीजों ने भाग लिया जैन फोकस के लिए दमो मद्यप्रदेश से ब्यूरो रिपोर्ट झीए हुआ झीए हुआ हुआ है